नमस्कार आदाव इस वक्त आप देख रहे हैं बेरे साथ CIV इंडिया नियूज तो चलिए शुरू करते हैं खबरों खांसे सिला लगनों मंदल प्रभारी राम सिंग यादों ने कहा कि प्रदेश में सपा और बस्पा का जो गटबंदन हुआ है वो आउसरवादी गटबंदन है और आउसरवादी गटबंदन के विरोध में कांग्रेस से मिलकर सामाजिक गटबंदन बनाएगी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी लोहिया साधी कांग्रेस से गटबंदन भी करेगी पार्टी के लगनों मंदल प्रभारी राम सिंग यादों ने कहा कि सपा बस्पा का गटबंदन नहीं ठक बंदन है ये दोनों का ठक बंदन रुपया लेकर टिकट बाट रहा है बंदन नहीं है वो तो ठक बंदन है और व्यापारिक गटबंदन है आप बदाओं का एक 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 सीट पर कैसे लालस दे करके रुपया लेकर के ठिकट माटा जा रहा है लोग तंत्र में इसकी तो जगे नहीं हुए आप कितना काम्यार गुटतर पुदेश में बांते हैं अपने अपकों हम लोगों भारती जनता पार्टी के विकल्प के रूप में अगर कोई गटबंदर आज उक्तर पुदेश में है तो कांग्रेस और समाजवाजी और जो छोटे-छोटे हमारे पार्टी हैं यही ससक्त पर रूप से भारती जनता पार्टी को चुनोती ही नहीं उनको हराने का भेका में गटबंदर काईगा है तो बिल्कुल हम लोगों की विचारधारा एक है और स्वामंत वादी सक्तियों से लडने में हम लोगों का अग्रेस सारे लोग एक जैसा हम लोगों का परूप पार् पार्टी का भी सपस्ट हमारे मैनुफेस्टों में आभी जाएगा कि हम लोग सिर्फ कर्ज ही नहीं आप करेंगे किसानों को उनको लापकारी मोले देंगे फिर फ्यूचर में किसान आत्म निर्फार होगा इन सारी समस्याओं को लेकर के हम लोग चुना मैदा रहा है और हम लोग जो सपा बसपा का जो अवसरवादी गडवंदन बना है इसके विरोध में एक सामाजिक गडवंदन उत्तरप्रदेश में होने जा रहा है और मैं मानता हूं कि भारती जन्ता पार्टी के विरुद्ध यही गडवंदन ससक्त रूप से चुनाव लड़ेगा और विजय स्री प्रात करेगा अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथी स्क्रीन पर दिखरें घंटी को दबाएं ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें